भाजपा का टिकट न मिलने से नाराज पार्टी की प्रचार प्रसार समिति के संयोजक प्रवीण शर्मा ने पार्टी के सभी पदों और प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने अपना दो लाइन का इस्तीफा हिमाचल प्रदेश भाजपा के प्रधान सुरेश कश्यप को ईमेल से भेजा। इसके चंद घंटे बाद ही प्रवीण शर्मा ने मंडी सदर विधानसभा सीट से निर्दलीय नामांकन भर दिया। प्रवीण शर्मा के अनुसार उन्होंने अपने समर्थकों के दबाव में यह फैसला लिया है। प्रवीण शर्मा इस बार मंडी सदर सीट से बीजेपी टिकट के तगड़े दावेदार थे। कुछ समय पहले तक मंडी सदर के बीजेपी विधायक और सुखराम के बेटे अनिल शर्मा के कांग्रेस ज्वाइन करने की चर्चाएं थीं, इसलिए यह तय माना जा रहा था कि पार्टी प्रवीण पर दाव लगा सकती है। लेकिन पिछले डेढ़ महीने में राजनीतिक घटनाक्रम तेजी से बदला और बीजेपी हाईकमान ने अनिल शर्मा को ही मंडी से टिकट दे दिया। वीरभद्र सिंह के बेटे विक्रमादित्य के साथ हुए विवाद के बाद कुछ समय पहले कांग्रेस छोड़ देने वाले सुखराम के पोते आश्रय शर्मा भी अब भाजपा में आ चुके हैं। इस लिहाज से यहां अनिल शर्मा को थोड़ी मजबूती मिली, मगर अब प्रवीण शर्मा के ऐलान से लड़ाई फिर रोचक हो गई है। भाजपा ने मंडी सदर सीट से मौजूदा विधायक और पंडित सुखराम शर्मा के बेटे अनिल शर्मा को टिकट दिया है। प्रवीण शर्मा भी पंडित सुखराम के शिष्य हैं, इस लिहाज से उन्होंने सुखराम परिवार के सारे राजनीतिक दांव पेच की अच्छी जानकारी है। प्रवीण शर्मा के निर्दलीय चुनाव मैदान में उतरने से मंडी सदर का मुकाबला रोचक हो गया है। प्रवीण शर्मा ब्राह्मण वोटों में जितनी ज्यादा सेंध लगाएंगे, अनिल शर्मा की राह उतनी ही ज्यादा मुश्किल हो जाएगी। N1Live की स्पेशल रिपोर्ट।